नमस्कार, Jangid expert news में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत के ISRO के वैज्ञानिकों की selery और NASA के वैज्ञानिकों की selery. हम आपको पूरा डिटेल से बताएंगे, तो वीडियो में बने रहिए और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और मिलते हैं वीडियो के अंत में।
कर दिया कि वो किसी भी देश के वैज्ञानिकों से कम नहीं है। लेकिन आज हम आपको इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि ISRO वैज्ञानिकों की selery कितनी होती है, उनको क्या-क्या सुविधाएं मिलती हैं। साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि क्या NASA और ISRO वैज्ञानिकों की selery में कितना अंतर होता है, किसकी selery ज्यादा होती है। नमस्कार दोस्तों, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है।
People are applauding. Let us.
चार साल की कड़ी मेहनत के बाद ISRO के वैज्ञानिकों ने चांद को अपना बना लिया है। ISRO के वैज्ञानिकों ने अपनी धाक पूरी दुनिया में छोड़ दी। क्या आपको पता है कि ISRO के वैज्ञानिकों को NASA के साइंटिस्ट से कम selery मिलती है? NASA के वैज्ञानिकों से कम वेतन के बावजूद भारतीय वैज्ञानिक आगे निकल गए हैं। तो आइए जानते हैं NASA और ISRO वैज्ञानिकों को कितनी selery मिलती है। इसको जानने से पहले जान लेते हैं कि कब निकलती हैं ये वैकेंसीज। दरअसल ISRO में काम करने वाले इंजीनियर और वैज्ञानिकों के पदों के लिए समय समय पर वैकेंसी निकाली जाती है। इसके लिए नए कर्मचारियों को अच्छी खासी selery भी दी जाती है। चुनिंदा पदों के लिए पंद्रह हजार छह सौ रुपये से लेकर उनतालीस हजार सौ रुपये तक हर महीने selery दी जाती है। इसके अलावा अलग अलग भत्ते और लाभ भी दिए जाते हैं। जिन उम्मीदवारों का चयन ISRO साइंटिस्ट पद के लिए किया जाता है, उन्हें ISRO में स्थायी कर्मचारी के तौर पर पुष्टि होने के बाद भत्ते मिलते हैं। इसमें मकान किराया भत्ता, महंगाई भत्ता, चिकित्सा भत्ते, ट्रैवल भत्ते, बीमा, नई पेंशन योजना, यात्रा रियायत, सामूहिक बीमा और हाउस बिल्डिंग एडवांस शामिल होते हैं। तो आइए जानते हैं कि इसमें पद और वेतन क्या क्या होते हैं। प्रतिष्ठित वैज्ञानिक जो होते हैं, जो सबसे ऊपर होते हैं, उन्हें मिलता है पचहत्तर हजार से अस्सी हजार रुपए तक वेतन। उत्कृष्ट वैज्ञानिक जो होते हैं उन्हें मिलता है सड़सठ हजार से उनासी हजार तक प्रति माह। साइंटिस्ट या फिर इंजीनियर एच एन डी जी, इनको मिलता है सैंतीस हजार चार सौ रुपये से सड़सठ हजार रुपये प्रति माह तक। इसके अलावा साइंटिस्ट इंजीनियर एस जी, इनको मिलता है सैंतीस हजार चार सौ से सड़सठ हजार रुपये प्रति माह तक। साइंटिस्ट इंजीनियर एस एफ, इनको मिलता है सैंतीस हजार चार सौ रुपये से सड़सठ हजार रुपये तक प्रति माह। साइंटिस्ट इंजीनियर एस ई और एस डी को मिलता है पंद्रह हजार छह सौ रुपये से उनतालीस हजार सौ रुपये तक। वहीं NASA के वैज्ञानिकों की बात करें तो उन्हें सालाना बहत्तर हजार चार सौ सोलह डॉलर तकरीबन सत्तावन लाख रुपए के आसपास मिलते हैं।
एम्बिशन बॉक्स के मुताबिक NASA के वैज्ञानिकों को ISRO के वैज्ञानिकों से करीब पाँच गुना ज्यादा वेतन मिलता है। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि जिन उम्मीदवारों को ISRO साइंटिस्ट के तौर पर नियुक्त किया जाता है उनके करियर में स्थिरता और जॉब सिक्योरिटी हो जाती है। एक बार जब उम्मीदवार अपना प्रोबेशन पीरियड पूरा कर लेते हैं तो वो सभी इन एडिशनल लाभों के साथ साथ प्रमोशन का भी लाभ उठा सकते हैं। उन्हें उनकी कार्य नैतिकता और परफॉर्मेंस के आधार पर उच्च पदों पर प्रमोट किया जाता है, जो उनकी सीनियरिटी और एक्सपीरियंस के साथ आता है। उम्मीदवारों के लिए रेगुलर ट्रेनिंग सेशन भी रखे जाते हैं, जो उनके बायोडेटा में वैल्यू ऐड करते हैं, उनके स्किल में सुधार करते हैं और उनके ज्ञान और करियर ग्रोथ को बढ़ाते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और साथ ही हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर सच्चे हिंदुस्तानी हो और सच्चे हिंदुस्तानी लवर हो, अगर हिंदुस्तान से प्यार करते हो, भारत से प्यार करते हो, ISRO से प्यार करते हो, भारत के वैज्ञानिकों से प्यार करते हो, तो कमेंट में जय हिंद ज़रूर लिखें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय हिंद।